हेलो फ्रेंड्स, मैं गोपाल सिंह। आज हम CNC machine में रेडियस कैलकुलेशन की स्टडी करेंगे आई और K code के साथ। बेसिकली हमारी जो कमांड है G0 radius command में G02 और G03 का हम यूज करते हैं। G02 का यूज हम क्लॉकवाइज के लिए करते हैं। मान लो हम जैसे G02 लेते हैं तो ये क्लॉकवाइज रेडियस, और G03 ये लेते हैं एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, तो पहले G0 radius command हम देंगे G02 X Z R F या G02 X Z I K F। ठीक है, R नहीं देंगे तो I और K हम दे सकते हैं। ओके, इधर G03 anti clockwise के लिए जब हमें रेडियस एंटी क्लॉकवाइज बनाना है तो G03 X Z R F या G03 X Z I K F। ठीक है, अब हम इसकी R के साथ स्टडी पहले करी हुई है, अब हम I और K के साथ करते हैं। ओके, हम एक ड्राइंग बनाई हुई है, इस ड्राइंग को लेके चलते हैं, इस पॉइंट टू पॉइंट हम कैलकुलेशन करेंगे। ठीक है, फिर हम इसका प्रोग्राम बनाएंगे। ठीक है, पूरा वीडियो वॉच करें। ओके, मैंने लिखा है आर क्या है यहाँ पे, रेडियस ऑफ सर्कल। Are क्या है, रेडियस। आई है the value of x from start point of circle to centre of circle. K है the value of z from start point of circle to centre. ये दोनों कैसे कैलकुलेट करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। पॉइंट टू पॉइंट हम पहले जहां रेडियस कमांड है उसका हम कैलकुलेशन करेंगे। मान लो डाया हमारा 20 है और टूल पोजीशन हमने 2 mm पे किया है, तो ए पॉइंट की वैल्यू हम लेंगे, x हमारा कितना होगा 20 और z हो जाएगा 2। बी पॉइंट की कैलकुलेशन हम करेंगे तो x हमारा 20 रहेगा और z हो जाएगा -15। यहाँ तक क्लियर है। अब आता है C point. C point radius command है, क्योंकि हमारा जो है ना टूल यहाँ पे ये रेडियस ले रहा है, ठीक है ना, ये देखो ये रेडियस है। अब इसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे पहले तो ये देखते हैं। ये हमारा ये देखते हैं हम यहाँ से यहाँ तक की z की जो वैल्यू हमारी कितनी है, 5 है। रेडियस कितने का है, 5 का है। तो अगर 5 दी हुई है तो इसका मतलब है कि ये हमारा एक क्वार्टर है रेडियस का, इसका हम एक सर्किल बना देते हैं।
ठीक है, ये हमारा एक सर्किल बन गया, ये देखो। तो ये एक क्वार्टर हमने यूज किया सीधा सीधा। तो ये वैल्यू अगर 5 दी हुई है, ये वैल्यू, तो ये आर के बराबर है, तो ये वैल्यू 5 है तो ये भी हमारी 5 होगी और ये भी 5 होगी। ठीक है, क्लियर है ना। ये अगर 5 है तो ये भी हमारी 5 होगी। अगर ये ज़्यादा कम होती तो फिर हमको कैलकुलेशन करनी पड़ती, ठीक है ना। अब सी पॉइंट हमारा है, सी पॉइंट पे हम जाते हैं तो सी पॉइंट पे हमारी x की वैल्यू कितनी हुई 20 और 5 यहाँ, भाई यहाँ से यहाँ तक कितनी हुई हमारी 5, 5 ऊपर है तो 5 ही नीचे होगी, क्यों? तो 5 और 5 10, तो ये हमारी हो गई 20 और 10 30 और z का माइनस 20। ठीक है, 15 और 5 माइनस का 20। ओके, अब आता है डी पॉइंट। डी पॉइंट में हमारा डाया 40 है, क्योंकि हम x में क्या लेंगे डाया, और z में हम क्या लेना है लेंथ फ्रॉम सेंटर। ठीक है, सेंटर से लेंथ। तो डी पॉइंट पे डाया कितना है हमारा 40, तो हमने 40 लिख दिया। डी पॉइंट की ये हमारा सेंटर है, तो सेंटर से अगर हम लेते हैं तो सेंटर से ये जो लेंथ आ रही है निकल के डी पॉइंट की, ये कितनी आ रही है 15 और 5 20, तो ये कितना होगा सेंटर से माइनस का 20। मैं एक्सिस और शो कर देता हूं, ये हमारा x plus x minus z plus और ये z minus. ठीक है, ये वाला सेंटर बना दिया, ये एक्सिस मैंने शो कर दिया। Okay, E point, E point हमारा ये है। ई पॉइंट पे डाया कितना है 40, तो x 40 होगा, z कितना है 20 और 20 40, तो ये हो गया माइनस का 40। अब आता है F point. F point पे हमारा डाया कितना है 40। अब बात आती है ये हमारा निकालना है, ये दिया नहीं है, इसे कैलकुलेशन करना है, तो इसका पूरा सर्किल यहाँ पे ड्रॉ कर दो। ठीक है, ड्रॉ कर दिया। ये क्या है, ये कितनी हाइट है बेटा 4, 4 है, तो इसको ऊपर उठा दो, तो रेडियस कितने का है 10 का, 10 का रेडियस है R10। ठीक है, 10 का रेडियस है तो 4 यहां तक हो गया, और हमें इसका सेंटर लेना है तो सेंटर कितना ऊपर आ जाएगा 4, तो ये हो गया, तो कितना बचा 6, तो ये हमारा हो गया 6, और इसे यहां मिला दो। ठीक है, तो ये जो है ना सेंटर से जो पॉइंट हमारा आ रहा है सेंटर से ये कितना होगा 10, क्योंकि किसी भी सर्किल के सेंटर से और उसकी परिधि जो सरकमफ्रेंस है इसके ऊपर किसी भी पॉइंट को मिलाने वाली रेखा रेडियस होती है। तो ये 10 का रेडियस है तो ये 10 होगा, और यहाँ से यहाँ तक हमारी वैल्यू कितनी हुई, ये कितनी है 4 और 6 10। अब ये अगर 10 है और ये 6 है तो मान लो ये इसका हम निकालते हैं ये वैल्यू ये आ जाएगी तो ये भी हमारी आ जाएगी। ये हम कैसे निकालेंगे, इसे कैलकुलेट कर लेते हैं। ये सर्किल यहाँ पे हम बना लेते हैं, ठीक है। ये हमने ट्रायंगल बना लिया, इस ट्रायंगल के ये 6 है और ये 10 है, ये चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मान लो ए बी सी, तो A C square is equal to A B square plus B C square, ठीक है। अब हमको बी सी चाहिए तो B C square is equal to A C square minus A B square, B C is equal to under root A C square minus A B square is equal to under root, अब हमारा ए सी कितना है 10, 10 का स्क्वायर माइनस ए बी कितना है 6, 6 का square, under root 100 minus 36 under root 64 is equal to 8। ये हमारा आ गया 8, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारी यहाँ से सेंटर से यहाँ तक की वैल्यू ये हमको मिल गई, कितनी मिल गई 8। तो 8 अगर ये मिल गई तो 8 ये भी होगी, तो ये हो गया हमारा 8 और 8 16, ठीक है ना। तो हमारा हो गया 40 ही हो गया, और यहाँ से यहाँ तक का कितना हो गया 16, 40 और 16 56 माइनस 56। G point पे डाया 40 है, डाया तो 40 है ही, लेंथ हमारी 30 और जुड़ गई तो 85 30 80 माइनस 86, ठीक है। ये पॉइंट्स हो गए। अब इसका हम प्रोग्राम बनाते हैं, उसमें वैल्यू कैसे पुट करेंगे। तो हेडर हमें बनाने की आवश्यकता नहीं है, हम सीधा पोजीशन से चलते हैं, या प्रोग्राम नंबर से भी चाहें तो ले लें। O0 programme number ले लिया हमने O05 N1 G40 G80 G28 U0 W0 T03 03 G97 M03 S2000 G0x, अब हम ये लेते हैं G0x कितना है 20 और Z 2, ठीक है, पोजीशन हो गया। क्योंकि ए पॉइंट पे हमारा G0 में आएगा। इसके बाद फिर हम बी पॉइंट है हमारा, बी पॉइंट पे हम जाएंगे G01 में, G01 x 20 Z minus 15.0 feet 0.2। C point हमारा रेडियस में जाना है हमें, सी पॉइंट पे। अब हमें देखना है रेडियस में क्या यूज करेंगे, G02 या G03। अब देखो इधर से आ रहे हैं हम, इधर से हम ऐसे चल रहे हैं। अगर हम ऐसे जा रहे हैं तो इसका मतलब है कि हम क्लॉकवाइज हैं। अगर हमारा रेडियस इस तरीके से पड़ रहा है तो G02, और अगर रेडियस इस तरीके से पड़ रहा है तो G03। तो इसका मतलब हमारा G02 use होगा। तो हम लिखेंगे G02x, C point पे x 30, Z minus 20। अब हमें R नहीं यूज करना, I और K करना है। अब हमें ये देखना है I और K कैसे सेलेक्ट करेंगे। देखो B point, ये जो रेडियस है, इस रेडियस का यहां से जैसे हम आ रहे हैं तो स्टार्ट पॉइंट क्या है हमारा, B या C? B, B start है, C and है। आई की वैल्यू निकालेंगे तो x, the value of x from x की वैल्यू इस जिस सर्किल के स्टार्ट पॉइंट से सेंटर तक के बीच की। तो अगर हम देखें आई में, तो आई का मतलब है x, तो x में ये वैल्यू होगी, तो ये वैल्यू यहां से ऊपर हमारी कितनी आ रही है, 5। तो स्टार्ट पॉइंट से सेंटर हमारा कितना है, इसका सेंटर 5, ऊपर की तरफ है ना, ऊपर की तरफ है तो प्लस में आएगा, तो काय में आएगा, प्लस में। तो ये हम लेंगे I 5 K। अब K की वैल्यू देखो, K में क्या है, the value of Z, ये from start point of circle to centre of circle, start point से और जो सेंटर है वो K में मतलब Z axis में कितना है ना, इधर है ना उधर है। अगर उधर होता तो प्लस होता, इधर होता तो माइनस, लेकिन ये तो इसके ऊपर ही है, केवल x है, तो इसीलिए k का मान यहाँ पे शून्य होगा। तो k के वैल्यू हमारे पे जीरो हो जाएगी। आप डालना चाहें तो डाल दें, नहीं तो जीरो है तो कोई वो नहीं। और f 0.2। हम डी सी पॉइंट पे आ गए, अब हम डी पॉइंट पर जाएंगे तो डी पॉइंट पे G01, C से डी जा रहा है तो यहाँ G01 रहेगा, तो हम लेंगे G01 x 40 Z minus Z same है 20 फीट 0.2। हम डी पॉइंट पे आ गए, अब ई पॉइंट पे आ जाओ। डी से हमारा ई पॉइंट ये है, तो डी से ई कहाँ में आ रहे हैं, G01 में। ये भी हम G01 में आए थे, ये भी G01 और ये G02। तो G01 में आएंगे तो G01 X तो 40 ही है, Z minus 20 और 20 40, भाई सेंटर पॉइंट से कितना है ये 40, तो Z minus 40 feet 0.2। इसके अब देखो ये पॉइंट आ गया। अब इस पॉइंट पर जाना है हमें, तो हम कैसे चल रहे हैं, क्लॉकवाइज ऐसे जा रहे हैं, है ना। तो ये सर्किल ऐसी है, तो ये G02 use होगा, ये देखो ना ये, तो हम यहाँ पे G02 X 40 Z minus कितना हो गया 16 और जोड़ दो, 40 और 16 56, Z minus 56। अब आई, अब देखो आई और के का मान फिर यहाँ पे आ गया, कैसे कैलकुलेशन करना है। अब हमें यहाँ कैलकुलेशन करना है, तो ई पॉइंट इस सर्किल का जो रेडियस है जो हम दे रहे हैं, आर्क दी है, स्टार्ट पॉइंट क्या है, ई या एफ, एफ तो एंड है, स्टार्ट ई है, क्योंकि हम उधर से आ रहे हैं। अगर हम इधर से जाते तो स्टार्ट पॉइंट ये होता, हम उधर से आ रहे हैं तो स्टार्ट पॉइंट क्या है, ई। स्टार्ट पॉइंट से और इसका सर्किल, ये जो सर्किल का सेंटर पॉइंट जो हमने सर्किल बनाया, ये इस सर्किल का सेंटर पॉइंट कहाँ है ये, तो स्टार्ट से सर्किल का सेंटर पॉइंट आई में मतलब ये हाइट में एक्स में कितना है 6। अब देखेंगे कि 6 ऊपर जा रहे हैं तो प्लस में है, तो I 6, I plus 6 K में देखते हैं कि वैल्यू ऑफ जेड, जेड की वैल्यू स्टार्ट पॉइंट से सर्किल के सेंटर पे ये जो है ना ऐसे जेड, ये कितनी है, तो स्टार्ट पॉइंट से सेंटर यहाँ से कितनी दूर है 8। अब ये देखो स्टार्ट पॉइंट को बेस मानो और सेंटर तक जाना है, तो इधर से इधर जा रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, माइनस है, तो के माइनस में होगा कितना 8, तो के होगा माइनस का 8 फीट 0.2 हो गया। इसके बाद G01 X 40 Z minus 30 और जोड़ दो 86 फीट 0.2। इसके बाद M05 M30 इसके बाद G28, G28 U0 W0, हम पोजीशन पर गए, हम यहाँ से वापस, ये हमारा G01 हो गया और M05 और लास्ट में M30। इस तरीके से हमारा ये प्रोग्राम कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो मैंने R नहीं यूज किया इसमें, मैंने क्या किया है, I और K का यूज़ किया है। K अगर 0 है तो K नहीं भी लेते तो कोई दिक्कत नहीं। तो फ्रेंड्स ये मैंने प्रोग्राम बनाया है, अगर आपको समझ आया हो तो ठीक है, और समझ में अगर डाउट कुछ भी है तो आप दोबारा डालें तो मैं और एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। और इसके साथ अदर वीडियोस भी कम आपकी डिमांड है तो आप भेजते रहें। Okay, thank you very much.